आज मैं एकदम यूनिक पराठे की रेसिपी शेयर करूँगी और वो भी ग्लूटेन फ्री, जो है कैल्शियम, आयरन और प्रोटीन से भरपूर। चलिए देख लेते हैं। पहले हम एक तपेली को रखेंगे गैस पर और उसमें एक कप पानी डालेंगे। पानी को हम बॉईल करने रख देंगे। पानी बॉईल होने पर ही आगे का प्रोसेस करिएगा। इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और एक टीस्पून घी डालेंगे। जैसे पानी में अच्छे से बॉईल आ जाए, इसमें डालेंगे एक कप रागी का आटा, यानी नाचनी का आटा या इंग्लिश में इसे फिंगर मिलेट फ्लोर बोलते हैं। यहाँ पर मैं स्प्राउटेड रागी का आटा यूज़ करी हूँ, जो आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा या तो आप घर में भी बना सकते हो। रागी के स्प्राउट्स को आप सुखा दें और उसे ग्राइंड कर दें तो स्प्राउटेड रागी का आटा तैयार हो जाएगा। एक कप स्प्राउटेड रागी का आटा इसमें डाल देंगे। अगर स्प्राउटेड रागी आटा ना हो तो आप सिंपल रागी का आटा भी ले सकते हैं। आटा डालते ही इसे हमें मिक्स करना होगा। मिक्स करने के लिए आप बेलन लें और इस तरह से आप इसे घुमाते जाइए फटाफट से, ताकि इसमें कोई लम्स ना हो। मिक्स करने के बाद गैस बंद कर देंगे और इसे ढक कर 10-15 मिनट के लिए रख देंगे। अब स्टफ़ करने के लिए यहाँ पर मैं टोफू और वेजिटेबल्स ले रही हूँ। टोफू यानी सोयाबीन से बना हुआ पनीर, ये भी आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा या आप घर में भी बना सकते हो। इसकी रेसिपी मेरी पेज पर ऑलरेडी है, कमेंट करिए, आपके साथ लिंक शेयर कर दूंगी। आप सिर्फ टोफू से बना सकते हो, सिर्फ पनीर से बना सकते हो या वेजिटेबल से भी बना सकते हो। यहाँ पर मैं टोफू और वेजिटेबल्स दोनों ले रही हूँ। जो भी ले रही हो इसे आप ग्रेट करके एक स्टफिंग बनाइएगा। तो मोटी वाली खिसनी ले और इसे ग्रेट कर दे। तो यहाँ पर मैं लगभग 200 ग्राम टोफू ले रही हूँ और उसे मैंने मोटी वाली खिसनी से ग्रेट कर लिया है। ग्रेट करने के बाद इस तरह रहेगा। इसके अलावा पत्ता गोभी, शिमला मिर्च भी ले रही हूँ। आपकी चॉइस है, आपके पास जो वेजिटेबल्स हो उससे आप बना सकते हो, लेकिन सारे वेजिटेबल्स को आप इस तरह एक समान खीस के तैयार करें, यानी वेजिटेबल्स हार्ड नहीं होनी चाहिए, सारे सॉफ्ट होनी चाहिए। तो लगभग आधा कप मैंने पत्ता गोभी खीस लिया है और एक शिमला मिर्च को खीस के इसी टोफू में हम मिक्स कर देंगे। अब दो क्यूब्स प्रोसेस चीज़ डाल रही हूँ, उसे भी खीस के इसके अंदर डालिएगा। और इसे अगर आप नहीं पसंद करना चाहते हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो, लेकिन चीज़ डालोगे बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। इस बहाने वो ढेर सारे वेजिटेबल्स और ग्लूटेन फ्री पराठा भी खा लेंगे। अब इसमें बाइंडिंग लाने के लिए मैं एक चौथाई कप पोहा डाल रही हूँ। पोहा इसके लिए क्योंकि जैसे हम मिर्ची, मसाला या नमक डालेंगे इसमें से मॉइस्चर रिलीज हो जाएगा और अंदर का जो स्टफिंग है वो थोड़ा सा गीला हो जाएगा। पोहा डालने से सारा ये एब्जॉर्ब हो जाएगा। मसाले में यहाँ पर मैं पराठा मसाला डाल रही हूँ, जो आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। अगर ये ना हो तो आप ओरेगानो, चिली फ्लेक्स, काला नमक, काली मिर्च, अजवाइन और थोड़ा सा जीरा पाउडर डालिएगा, मिक्स कर दीजिए तो ये आपका पराठा मसाला तैयार हो जाएगा। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। स्पाइसी खाते हो तो थोड़ा सा बारीक कटी हुई हरी मिर्ची या चिली फ्लेक्स डालिएगा।
एक टीस्पून शेजवान चटनी डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद एक बार टेस्ट ज़रूर करिएगा और अगर ये मिक्सचर गीला लगता हो तो थोड़ा सा पोहा और डाल दीजिए। मैंने एक चौथाई का पोहा इसमें डाला है और ये सारा मॉइस्चर एब्जॉर्ब हो चुका है। ये मिक्सचर तभी तैयार करें जब भी आपको ये बनाना होगा। स्टफिंग तैयार हो चुका है, इसे रखेंगे साइड में। रागी के आटे को एक बड़ी सी थाल में ट्रांसफ़र करेंगे और इसे चिकना करेंगे। अगर आटा आपको बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लगता हो, थोड़ा सा सूखा आटा डाल दीजिए, क्योंकि स्प्राउटेड आटा लिया है, ये थोड़ा सा सॉफ्ट रहेगा। आप थोड़ा सा सूखा आटा मिक्स करें और इसे अच्छे से मसलिएगा और इसे स्मूथ कर दीजिए। चिकना करने के लिए एक टीस्पून तेल या घी डालिए और इसे स्मूथ कर दीजिए। ये देखिए, अब इसमें से एक लोया तोड़ेगी तो यहाँ पर मैं बड़ा लोया तोड़ रही हूँ और बाकी आटे को आप ढक कर रख दीजिए क्योंकि ये गर्म होना चाहिए। ठंडा होने पर आप आसानी से नहीं बेल पाओगे, तो इसे ढक कर रख दीजिए। और जो लोया लिया है उसे आप स्मूथ कर दीजिए, सूखे आटे से डस्ट कर देंगे और इसे बेलेंगे। तो यहाँ पर बेलने के लिए आप बड़ी सी रोटी बेल लीजिए। ये देखिए इस तरह। अब बीच में हम स्टफिंग प्लेस करेंगे, तो थोड़ा सा स्टफिंग ले लें और इसे बीच में प्लेस करें इस तरह और इसे शेप दे दे। जैसे आप अगर स्क्वायर शेप का पराठा बनाना चाहते हो तो स्टफिंग को स्क्वायर शेप में अरेंज करें। ट्रायंगल पराठा बनाना चाहते हो तो स्टफिंग को इस तरह अरेंज करिए जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। यानी जो भी आप शेप बना रहे हो उसे छोटा रखिए और साइड से आप इसे फोल्ड कर सके उतना ही स्टफिंग भरिएगा। अब जो शेप आपने बनाया है उसी शेप से आप इसे फोल्ड कर दीजिए। यहाँ पर मैंने ट्रायंगल शेप बनाया है तो मैं इसे तीनों साइड से फोल्ड कर दूँगी और इसे सील कर देंगे। तो अंदर का जो स्टफिंग है उसे छोटा शेप रखिएगा लेकिन थोड़ा मोटा रखिएगा और साइड से आप आसानी से इसे फोल्ड कर पाओगे। थोड़ा सा सूखा आटा लगाइए और हल्के हाथ से इसे बेलेंगे ताकि हल्का सा ये पतला हो जाए। ये देखिए, इसी तरह आप बाकी सारे पराठे स्टफ करके तैयार रख सकते हो। चलिए अब इसे सेक लेते हैं। सेकने के लिए तवे को अच्छे से मैंने गरम कर दिया है। तवे पर इस पराठे को डाल दे और इसे अलट पलट कर दोनों साइड कुछ सेकंड के लिए कच्चा पक्का होने दे। अब इसे घी से सेक लेंगे। यहाँ पर मैं घी यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें बटर से भी इसे सेक सकते हो। तो घी अच्छे से डालिएगा और इसे अलट पलट कर सेकते जाइए जब तक कि गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। तो ये रहा गर्मा गर्म tofu Stuffed Ragi ka paratha. इसे आप कोई हरी चटनी या दही के साथ सर्व कर सकते हो। अगर आपने कभी रागी का पराठा इस तरह ट्राई नहीं किया हो तो एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और मुझे बताइए कि आपके रागी के पराठे किस तरह बने हैं। वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगे फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा और आप कौन से शहर से ये वीडियो देख रहे हो वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then keep trying my recipes.